उत्तर प्रदेश्टोनी आयोध्यलो परियाटिस्तुना प्रधानी मोधी आयोध्यदाम राइल्वे स्टेशन प्रारम मिच्छारू तरवात रेंडू अम्रुद भारत रैल्लू आरू वंदे भारत रैल्लकू पच्च जेंडा उपैरू तरवात महर्शिवाल्मी की अंतर जातिया विमानास्रियानी प्रारम मिच्छारू प्रधानी विमानास्रियां पक्करून मैदा नमलो एरपाट जिसने जन सभलो पालगुन नरू प्रधानी माननी प्रधान मंत्री शी नरेंद्र मोधी जी जो 140 करोड भारतियों के सपनों के साकार होने की गैरंटी का दूसरा नाम है मैं बहुत ही आधर के साथ माननी प्रधान मंत्री जी से अनुरोध करूंगी कि अपने प्रेर्णा दाय उद्वोधन से हमारा मार्ग दर्शन करें आयोध्या जी के सभी लोगों को मेरा प्रणाम आज पूरी दुनिया उत्सुक्ता के साथ बाईस जनवरी के अईतिहासी च्छन का इंतजार कर रही है ऐसे में अयोध्या वासियों में ये उत्सा ये उमंग बहुत स्वाभाविक है भारत की मिट्टी के कंकां और भारत के जन जन का मैं पुजारी हूँ और मैं भी आपकी तरह उत्नाही उत्सुक हूँ हम सभी का ये उत्सा ये उमंग थोड़ी देर पहले अयोध्या की सडकों पर भी पूरी तरह नगर आ रहा था ऐसा लगता था कि पूरी अयोध्या नगरी ही सडक पर उतराई हो इस प्यार इस आशिरवाद के लिए मैं आप सभी का रगय सा आभार व्यक्त करता हूँ मेरे साथ बोलिए सियावर राम चंद्र की उत्तर प्रदेश की गवरनर आनंदि बेन पटेल यहां के लोकपुरिय मुख मंत्री योगी आधित्यनाच जी मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी जोति राधित्य जी अस्वीदी वैश्णव जी बिके सी जी उत्तर प्रदेश के डेप्यूटी सीम केश्व प्रसाज मोर्य जी ब्रिजेश पाठक जी यूपी सरकार के अन्य मंत्री गण सभी साउसद और विदाईग्ण और विशाल संख्य में आए मेरे परिवार जनों देश के इतिहास में 30 दिसंबर की ये तारीक बहुत ही आइतिहासिक रही है आजके ही दिन 1943 में नेताजी सुभाच चंद्र बोज ने अंडमान में जंडा फैरा कर भारत की आजादी का जैगोश किया था आजादी के अंदोलन से जुड़े ऐसे पावन दिवस पर आज हम आजादी के अमरित काल के संकल्प को आगे बढ़ा रहे हैं आज विक्षिद भारत के निर्मान को गटी देने के अभियान को अयोध्यान नगरी से नई उर्जा मिल रही है आज यहां पंद्रा हजार करोड रुपे से अधिक के विकास कारियों का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है इंफ्रास्ट्रेक्टर से जुड़े ये काम आधुनिक अयोध्या को देश के नक्से पर फिर से गवरव के साथ स्थापित करेंगे कोरोना जैसी वैश्विक महामारी के बीच ये कारिया अयोध्यावासियों के अथक परिश्रम का परणाम है मैं सभी अयोध्यावासियों को इन परियोजनाओं के लिए अनेक अनेक बधाई देता हूँ मेरे परिवार जनो दुनिया में कोई भी देश हो अगर उसे विकास की नई उचाई पर पहुँच रहा है तो उसे अपनी विरासत को समालना ही होगा हमारी विरासत हमें प्रेरणा देती है हमें सही मार्ग दिखाती है इसलिए आज का भारत पुरातन और नूतन दोनों को आत्मसाथ करते हुए आगे बढ़ रहा है एक समय था जब यहीं आयोध्या में राम लला टेंट में बिराजमान थे आज पक्का घर सिर्फ राम लला कोई नहीं बल्कि पक्का घर देश के चार करोड गरीबों को भी मिला है आज भारत अपने तिर्थों को भी समार रहा है तो वहीं डिजिटल टेक्लोलोजी की दुनिया में भी हमारा देश चाया हुआ है आज भारत काशी विश्वनात धाम के पुननिर्मार के साथ ही देश में तीस हजार से जादा पंचयद भवन भी बनवा रहा है आज देश में सिपकेदार धाम का पनुर्दारी नहीं हुआ है बलकि 315 से जादा नए मेरिकल कॉलेग भी बने हैं आज देश में महाकाल महालोग का निर्मारी नहीं हुआ है बलकि हर गर जल पहुँचाने के लिए पानी की दो लाग से जादा तंकियां भी बनवाई है हम चान, सूरज और समुद्र की गहराईयों के भी नाप रहें तो अपनी पवरानिक मुर्तियों को भी रिकॉर्ड संख्या में भारत वापिस ला रहे है आज के भारत का मिजाट यहां अयोध्या में स्पष्ट दिखता है आज यहां प्रगति का उत्सव है तो कुछ दिन बाद यहां परंपरा का उत्सव भी होगा आज यहां विकास की भव्यता दिख रही है तो कुछ दिनों बाद यहां विरासत की भव्यता और दिव्यता दिखने वाली है यही तो भारत है विकास और विरासत की यही साजा ताकत भारत को 21 सबी में सबसे आगे ले जाएगी मेरे परिवार जिनों प्राचिन कान में अयोध्या नगरी कैसी थी इसका वर्णन खोद महर्शी वालमी की जिने विस्तार से किया है उन्होंने लिखा है कोसलो नाम मुदितह स्भीतो जनपदो महान निविष्ट सर्यूतिवे प्रभूत धन धान्यवान अर्थात वालमीज बताते हैं कि महान अयोध्यापुरी धन धान्य से परिपूर्ण थी सम्रुद्धी के शिखर पर थी और आनन्य से भरी हुई थी यानि अयोध्या में विज्ञान और बैराग्य तो थाई उसका वैभव भी शिखर पर था अयोध्यान नगरी की उसी पुरातन पहचान को हमें आधुनिक तांग से जोड़कर वापिस लाना है साथियों आने वाले समय में अयोध्यान नगरी अवद छेत्र ही नहीं बलकि पूरे यूपी के विकास को ये हमारी अयोध्या दिशा देने वाली है अयोध्या में स्री राम का भव्य मंदिर बनने के बाद यहां आने वाले लोगों की संख्या में बहुत बड़ी वृद्धी होगी इसे ध्यान में रखते हुए हमारी सरकार अयोध्या में हजारों करोड रुप्यों के विकास कारिय करा रही है अयोध्या को स्मार्ट बना रही है आज अयोध्या में सडकों का चौड़ी करन हो रहा है नए फुटबात बन रहे है आज अयोध्या में नए फ्लायोवर बन रहे है नए पूल बन रहे है अयोध्या को आसपास के जीलों से जोडने के लिए भी यातायात के साधनों को सुधारा जा रहा है साथियों आज मुझे अयोध्या धाम एरपोर्ट और अयोध्या धाम रेल्वे स्टेशन का लोकारपन करने का सवभागे मिला है मुझे खुसी है कि अयोध्या एरपोर्ट का नाम महर्शी वालमिकी के नाम पर रखा गया है महर्शी वालमिकी ने हमें रामायन के माध्यम से प्रभू स्री राम के कृतित्व से परिचित करवाया महर्शी वालमिकी लिए प्रभू स्री राम ने कहा था तुम त्रिकाल दर्शी मुनिनाथा तुम त्रिकाल दर्शी मुनिनाथा विश्व बदर जिमी तुमरे हाथा अर्थाथ हे मुनिनाथ आप त्रिकाल दर्शी है संपुन अभिश्व आपके लिए हथेली पर रखे हुए बेर के समान है ऐसे त्रिकाल दर्शी महर्शी वालमिकी जी के नाम पर अयोध्या धाम एरपोर्ट का नाम इस एरपोर्ट में आने वाले हर्यात्री को धन्य करेगा महर्शी वालमिकी द्वारा रचीत रामायान वो ज्यान मार्ग है जो हमें प्रभूस्री राम से जोडती है आदुनिक भारत में महर्शी वालमिकी इंटरनेशनल एरपोर्ट अयोध्यादाम हमें दिव्य भव्य नव्य राम मंदिर से जोड़ेगा जो ये नया एरपोर्ट बना है उसकी छमता हर साल दस लाग आत्रियों को सेवा करने की छमता है जब इस एरपोर्ट के दूसरे तरह काम भी पुरा हो जाएगा तो महर्शी वालमिकी इंटरनेशनल एरपोर्ट पर हर साल साथ लाग आत्री आजा सकेंगे अभी अयोध्याधाम रेलवे स्टेशन पर हर रोग दस पंदरह हजार लोगों को उनकी सेवा करने की छमता है स्टेशन का पूरा विकाँध होने के बाद अयोध्याधाम रेल्वे स्टेशन पर हर रोट साथ हजार लोग आजा सकेंगे साथियों एरपोर्ट रेल्वे स्टेशनों के अलावा आज यहाँ अनेक पथों का मार्गों का भी लोकारपन हुआ है रामपत बक्तीपत धर्मपत और स्री राम जन्म भूमीपत से आवाजाई और सुगम होगी अयोध्या में आज ही कार पार्किंग स्थलों का लोकारपन किया गया है नए मेडिकल कॉलेज से हाँ आरोग्य की सुविदाओं को और विस्तार मिलेगा सर्यूजी की निर्मलता बनी रहे इसके लिए भी डबल इंजिन सरकार पूरी तना समर्पित है सर्यूजी में गिरने वाले दुसीत पानी को रोकने के लिए भी काम शुरू हुआ है राम की पैड़ी को एक नया स्वरूप दिया गया है सर्यूजी के किनारे नए नए घाटों का विकास हो रहा है यहां के सभी प्राचिन कुंडों का पुनरुदार भी किया जा रहा है लता मंगिस कर चोक हो या राम कतास्तल यह अयोद्य की पहतान बढ़ा रहे है अयोद्य में बनने जा रही नई टाउन सिप यहां के लोगों का जीवन और आसान बढ़ाएगी विकास के इनकारियों से अयोद्य में रोजगार और स्वरोजगार के नए आउसर भी बनेंगे इस से यहां के टक्सी वाले रिक्साँ वाले होटल वाले धाबे वाले प्रसाद वाले फूल भेचने वाले पूजा का सामगरी बेचने वाले हमारे छोटे-मोटे दुकानदार भाई सभी की आय बढ़ेगी मेरे परिवार जनों आज यहां आधुनिक रेलिवे के निर्मार की तरफ एक और बड़ा कदम देश ले उठाया है बंदे भारत और नमो भारत के बाद आज एक और आधुनिक ट्रेन बेश को मिली है इस नई ट्रेन सिरीज का नाम अमरिद भारत ट्रेन रखा गया है बंदे भारत नमो भारत और अमरुद भारत ट्रेनों की ये त्री शक्ती भारतियर रेलिवे का काया कल्प करने जा रही है इससे बड़ी खुशी के बाद क्या हो सकती है कि पहली अमरुद भारत ट्रेन आयोध्या से गुजर रही है बिल्ली दरबंगा अमरुद भारत एक्ष्प्रेस ट्रेन बिल्ली यूपी बिहार के लोगों की यात्रा को आधुनिक बनाएगी इससे बिहार के लोगों के लिए वग्व राम मंदिर में विराजमान विराम लला के दर्सन को और सुगम बनाएगी ये आधुनिक अमरुद भारत एक्ष्प्रेस ट्रेन विशेद रुपते हमारे गरीब परिवार हमारे स्रमिक साथ्यों को बहुत मदद करेगी स्री राम चरित मानस में गोश्वामी तुलसिदाजी ने कहा है परहित सरीस धरम नहीं भाई पर पीडा सम नहीं अदमाई अर्थात दूसरों की सेवा करने से बड़ा और कोई धर्मा कोई और कर्तब्य नहीं है आदुनिक अमृत भारट्रे ने गरीब की सेवा इसी भावना से ही शुरू की गई है जो लोग अपने काम के कारण अक्सल लंबी दुरी का सफर करते हैं जिनकी उतनी आबदी नहीं है आदुनिक सुविधाओं और आराम दायक सफर के हकदार है गरीब के जीवन की भी गरीमा है इसी दे के साथ इन ट्रेनों को डिजाइन किया गया है आज ही पस्चिम मंगाल और करनाटका के साथ्यों को भी उनके राजी की पहली अमरिद भारत एक्स्प्रेस ट्रेन मिली है में राज्यों को भी अमरिद भारत ट्रेरों अयोध्या धाम जंक्षन आनन्द विहार बंदे भारत शुरू की गई है इसके अलावा आज कट्रा से दिल्ली, अमरिद सर से दिल्ली, कोईम टूर बैंगलूरू, मैंगलूरू मडगाउं, जालना मुंबई इन शहरों के बीज भी बंदे भारत की नई सेवाएं शुरू हुई है बंदे भारत में गती भी है, बंदे मारत में आदुनिक्ता भी है और बंदे भारत में आत्मनिर्भर भारत का गर्व भी है बहुत ही कम समय में बंदे भारत से डेड़ करोड से अधिक यात्री सफर कर चुके हैं विशेश तोर पर यूआ पीडी को ये ट्रेन बहुत पसंद आ रही है साथियों हमारे देश में प्राचिन काल से ही तिर्थी यात्राओं का अपना महत्वराहा है अपना गवरवशाली इतिहात रहा है बद्री विशाल से सेतु बंद रामे स्वरम की यात्रा गंगोत्री से गंगा सागर की यात्रा द्वारका दिश से जगनाजपुरी की यात्रा द्वादर जोतिलिंग की यात्रा चार धामों की यात्रा कैलास मानसरवर यात्रा कावर यात्रा शक्ति पीठों की यात्रा पंडरपुर यात्रा आज भी भारत के कौने कौने में कोई न कोई यात्रा निकलती रहती है लोग आस्था के साथ उनसे जुडते रहते हैं तमिल्नाडु में भी कई यात्राएं प्रसिद्ध हैं शिवस्थल पाद यात्ति रई मुरुगनंकु कावणी यात्ति रई वैश्णव तिरुपपदी यात्ति रई अस्मन तिरुत्तल यात्री रई किरला में सबरिमाला यात्रा हो आंद्र तेलंगना में मेदाराम में समक् सरक्षा की यात्रा हो नागोबा यात्रा इनमें लाखों की संख्या में स्रद्धालू जुडते हैं यहां बहुत कम लोगों को पता होगा कि केरला में बगवान राम और उनके भाईयों भरत लक्ष्मर और सत्तुक्रा के धाम की भी यातरा होती है। यह यातरा नालंबम यातरा के नाम से जानी जाती है। इसके अलाबाँ देश पे कितनी ही परिक्रमाइं भी जानी रही है। गोवर्दन परिकबा पंचकोशी परिकबा चोराशी कोशी परिक्रमा ऐसी यात्राओं और परिक्रमाओं से हर बक्त का इस्वर के प्रती जुड़ाओं और मजबूत होता है बहुत दर्में भगवान बुद्ध से जुड़े सलों गया लुम्बिनी कपिल वस्तू सारनाथ कुशी नगर की यात्राएं होती है राजगीर बिहार में बुद्ध यनुयाईयों की परिक्रमा होती है जैं धर्मे में पावागर, समेच सिकरजी, पालिटना, कहलाज की यात्रा हो सीखों के लिए पंच तक्त यात्रा और गुरुदाम यात्रा हो अरुनाचल प्रदेश में नौर्दिस्ट पर्षुराम कुण की विशाल यात्रा हो इनमें सामिल होने के लिए सद्धालूपुरी आस्ता के साथ जूडते है देश बन में सद्धियों से हो रही इन यात्राओं के लिए वैसा ही समुचित इंतजाम भी किये जाते है अब आयोध्या में हो रहे ये निर्मान कारिय यहां आने वाले हर रामवक्त के लिए अयोध्याध्याम की आत्रा को बगवान के दर्शन को और आसान बनाएंगे साथियों ये एक्तिहासिक छाण बहुत भाग्य से हम सभी के जीवन में आया है हमें देश के लिए नवसंकल्प लेना है खुद को नई उर्जा से भरना है इसके लिए 22 जनवरी को आप सभी अपने घड़ों में मैस्पुरे देश के 140 करोर देश वासियों को अयोध्या की इस पवित्र भूमी से प्रार्थना कर रहा हूं अयोध्या की प्रभुराम की नगरी से प्रार्थना कर रहा हूं मैं 140 करोर देश वासियों को हाथ जोड करके प्रार्थना कर रहा हूं कि आप 22 जनवरी को जब अविध्या में प्रभुराम बिराजमान हो अपने घरों में भी स्री राम जोती जलाएं दिपावली मनाएं 22 जनवरी की शाम पूरे हिंदुस्तान में जगमग जगमग होनी चाहिए लेकिन साथ ही मेरे सभी देश वासियों से एक करबद प्रात्रा और भी है हर किसी की इच्छा है कि 22 जनवरी को होने वाले आयोजन का साच्छी बनने के लिए वो स्वयम आयोध्या आएं लेकिन आप भी जानते हैं कि हर किसी का आना संबव नहीं है अयोध्या में सबका पहुंतना बहुत मुश्किल है और इसलिए सभी राम-भक्तों को देश भर के राम-भक्तों को उत्तरपदेश के विशेष करके राम-भक्तों को मेरा हाथ जोड़ करके प्रणाम के साथ प्रार्थना है मेरा आग्रह है कि 22 जनवरी को एक बार वीधी फुर्वक कारकम हो जाने के बाद 23 तारी के बाद अपनी सुवीता के अनुसार वो अयोध्या आएं अयोध्याने का मन 22 तारी को न बनाए प्रभु राम जी को तकलीब हो ऐसा हम भक्त कभी कर नहीं सकते हैं प्रभु राम जी पधार रहे तो हम भी कुछ दिन इंतजार करें साड़े 500 साल इंतजार किया है कुछ दिन और इंतजार किये और इसलिए सुरक्षा की लिहाद से जवस्ता के लिहाद से मेरी आप सबसे बार बार प्रार्थना है कि कृपा करके क्योंकि आप प्रभु राम के दर्शन अयो द्याका नव्य भव्य दिव्य मंदेर आने वाली सदियों तक दर्शन के लिए उपलब्द है आप जन्रवरी में आए फरवरी में आए मार्च में आए एक साल के बाद आए दो साल के बाद आए मंदिर है और इसलिए बाहि जन्रवरी को यहाँ पहुंचने के लिए बिड़भार करने से आप बचिये ताकि यहाँ जो व्यवस्ता है मंदिर के जो व्यवस्तापक लोग हैं मंदिर का जो ट्रस्ट हैं हमें इतना पवित्र काम उन्होंने किया है इतनी महनत करके किया है पिछले तीन चार साल से दिन रात काम किया है उनको हमारी तरफ से कोई तकलिफ नहीं होनी चाहिए और इसलिए मैं बार बार आगर करता हूँ कि 22 को यहाँ पहुंचने का प्रयास हम न करे कुछी लोगों को निमंत्रन गए लोग आएंगे और 23 के बाद सारे देश वास्यों के लिए आना बड़ा सरल हो जाएगा साथियों आज मेरा एक आगर मेरे अयोद्या के भाई बेहनों से आपको देश और दुनिया के अंगिनत अतिजियों के लिए तैयार होना है अब देश दुनिया के लोग लगातार हर रोच अयोद्या आते रहेंगे लाखों की तादाद में लोग आने वाजे हैं अपनी अपनी सुविदा से आएंगे को एक साल में आएगा दो साल में आएगा दस साल में आएगा लेकिन लाखों लोग आएंगे और ये सिलस्रा अब अनंतकाल तक चलेगा अनंतकाल तक चलेगा इसलिए अयोध्या वासियों को आपको भी एक संकल्प लेना है अयोध्या नगर को भारत का सबसे स्वच्छ शहर बनाने का ये स्वच्छ अयोध्या ये अयोध्या वासियों की जिम्मेदारी है और इसके लिए हमें मिलकर हर कदम उठाना है मैं आज देश के सभी तिर्थ छेत्रों और मंदिरों से अपना आगरद हो रहाऊंगा देश भर के लोगा से मेरी प्रातना है बद्र राम मंदिर के दिनवार के निमित एक सब्ता पहले 14 जनवरी मकर संकरांती के दिन से पूरे देश के छोटे मोटे सब तीर्थ स्तलों पर स्वच्छता का एक बहुत बड़ा भ्यान चलाया जाना चाहिए हर मंदिर हिंदुत्तान के हर कोणे में हमें उसकी सभाई का भ्यान मकर संकरांती 14 जनवरी से 22 जनवरी तक हमें चलाना चाहिए प्रभु राम पुरे देश के है और प्रभु राम ती जवा रहे है तो हमारा एक भी मंदिर हमारा एक भी तिर्थ शेत्रा उसक्या और उसके परिशर के इलागे का अस्वच्छ नहीं होना चाहिए गंदगी नहीं हो चाहिए साथ्यों अब से कुछ देर पहले मुझे एयोध्यान नंगिरी में ही एक और सवभागे प्राप्त हुआ है आज मुझे खुसी है यह बताते हुए कि उजवला गैस कनेक्शन की दस करोड़ भी लाबारती बहन के गर मुझे जांकर के चाहिए पिने का मोका विला जब एक मैं 2016 को हमने यूपी के बलिया से उजवला योजना शुरू की थी तो कोई कलपना भी नहीं कर सकता था कि ये योजना सफलता की इस उंचाई पर पहुँचेगी इस योजना ने करोड़ों परिवारों का करोड़ों माता और बहनों का जीवन हमेशा के लिए बदल दिया है उन्हें लकड़ी के दुए से मुक्ति दिलाई है साथियों हमारे देश में गैस कनेक्शन देने का काम साथ सत्तर साल पहले शुरू किया गया था साथ और छे साथ दसक पहले लेकिन 2014 तक हालत ये थी कि 50-55 साल में सिरफ 14 करोड गैस कनेक्शन ही दिये जा चुके थे यानि 5 दसक में 14 करोड जबकि हमारी सरकार ने एक दसक में 18 करोड नए गैस कनेक्शन दिये हैं और इस 18 करोड में 10 करोड गैस कनेक्शन मुक्त में दिये गए हैं उजवला योजना के तहट दिये गए हैं जब गरीब की सेवा की भावना हो जब नियत नेक हो तो इसी तरह से काम होता है इसी तरह के नतीजे मिलते हैं आज कल कुछ लोग मुझसे पूछते हैं कि मोदी की गारंटी में इतनी ताकत क्यों है मोदी की गारंटी में इतनी ताकत इसलिए है क्योंकि मोदी जो कहता है वो करके ले के लिए जीवन खपा देता है मोदी की गारंटी पराज देश को इसलिए भरोसा है क्योंकि मोदी जो गारंटी देता है उसे पूरा करने के लिए दिन रात एक कर देता है ये अयोध्या नगरी भी तो इसकी साक्षी है और मैं आज अयोध्या के लोगों को फिर से मिस्वाद दूँगा कि इस प्रवित्र धाम के विकास में हम कोई कोर कसर बाकी नहीं चोड़ेंगे श्री राम हम सभी पर आशिरवाद रखे इसी कामरा के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूँ प्रभु स्री राम के चरणों में प्रडाम करता हूँ और आप सब को विकास कारियों की बहदाई देता हूँ मेरे साथ बोलिए सियावर राम चंद्र की भारत माता की भारत माता की ओपनेवाद